बैठक होगी बचे हुए प्रत्याशियों के नाम फाइनल किये जाएंगे बिहार महाराष्ट करनाटक समेत कई राज्चियों पर चर्चा होगी तो 6 मार्च को भाष्पा मुख्याले में बड़ी बैठक की जाएगी इस वक्त के दिल्ली से बड़ी खबर सामने आ रही है कहा रहा है कि बचे हुए प्रत्याशियों के नाम फाइनल के जाएंगे बिहार महाराष्ट करनाटक समेत कई राज्चियों पर चर्चा की जाएगी 2024 लोग सभाष्पा चुनाव अब नस्तीक आ चुका है ऐसे में भारत्याशियोंता पार्टी की एक हिंद्रे चुनाव समीती की दूसरी बैठक होगी जो 6 मार्च को भाष्पा मुख्याले में होगी अब जादा चार्टकारी के साथ सवदाता स्वाती हमारे साथ जुड़ गए स्वाती कहा चारा है कि 6 मार्च को भाष्पा पार्टी के मुख्याले में बड़ी बैठक की जाएगी लोग सभाष्पा चुनाव को लेकर जी बिलकुल देखे 6 तारीक को एक बार फिर से केंद्र चुनाव समीती की बैठक होगी भारती जन्ता पार्टी की से पहले बैठक हुई है आपने देखा है कि कई सीटों को लेकर मन्थन किया गया है अलग-अलग प्रदेशों को लेकर बैठके हुई है उत्तर प्रदेश की 50 सीटों पर मोहर प्रत्याशियों के नाम पर लग चुका है और जो 6 मार्च को बैठक होने वाली है उसमें जो और कई राज्ये हैं जिस पर अब तक मन्थन नहीं हुआ है चाहे हम बिहार की बात करें, कनाटक की बात करें या उत्तर प्रदेश की ही जो और भी बची हुई सीटे है उसको लेकर 6 मार्च को केंदर चुनाव समीति की बैठक होने जा रही है बाकी अलग-अलग प्रदेशों पर प्रत्याशियों के नामों पर मोहर लगेगी और केंदर चुनाव समीती की बैटन बीजेपी मुख्याले में होगी प्रधान मंत्री नरेंद मोधी मौजूद रहेंगे ग्री मंत्री अमिश्या, राश्ट्रिय दक्ष जेपी नडड़ा और अगर हम अलग-अलग प्रदेशों की बात करें तो जिस तरह से बीजेपी तैया पार्टी की नजर है और उत्तर प्रदेश के लिहाद से बात करें तो 80 लोग सभा सीटे हैं और किस तरह से प्रत्याशियों को मैदान में उतारा जाए जो जीत कर चुनाव आए उन प्रत्याशियों के नामों पर लगतार मंथन किया जा रहा अब एक बार फिर से 29 फरवरी क को बैठक पहली केंद्र चुनाव समीती की हुई थी भारते जन्ता पार्टी मुख्याले में अब 6 मार्च को दूसरी केंद्र चुनाव समीती की बैठक होने जा रही है बिहार करनाटक समेत जो अलग-अलग प्रदेश है जिसको लेकर मंथन नहीं हुआ है और जो बाकी अधन होगा और फाइनल मोहर जो है वो प्रदान मंत्री नरेंद मोधी केंद्र चुनाव समीती की बैठक में लगाएंगे जेविकर स्वाती बनी रहीएगा आप हमारे साथ